Methods of asexual reproduction, the fragmentation. First the contents, definition of fragmentation and fragmentation in different groups of animals. Student, सबसे पहले हम बात करते हैं कि what is fragmentation. Fragment किसे कहते हैं? फ्रैगमेंट कहते हैं पीसेस को। अगर कोई चीज़ डिफरेंट पीसेस में डिवाइड हो रही है तो उसको हम क्या कहेंगे, ये फ्रैगमेंटेड हो गई है, टूट गई है। अच्छा, Fragmentation का जो मेथड है ये एनिमल्स के अंदर एक रिप्रोडक्शन के मेथड के तौर पर भी काम करता है कि जो सिंपल ऑर्गेनिजम्स होते हैं अगर वो एक्सीडेंटली डिफरेंट पीसेस में ब्रेक डाउन हो जाएं तो फिर हर वो पीस जो ब्रेक डाउन हो चुका होता है वो एक नए एनिमल्स में कन्वर्ट हो जाता है। तो इसका मतलब ये बेसिकली है रीजनरेशन पावर कि हर पीस जो है, हर फ्रैगमेंट it can regenerate, ये रीजनरेट करके एक नया एनिमल बना देगा। इस तरह से अगर हमारे पास कोई सिंपल ऑर्गेनिज्म है, स्पॉन्ज है, या फिर स्पॉन्ज से हट कर आगे इसमें जो है वो इन्वर्टि बाकी इन्वर्टिब्रेट्स हम देखेंगे कि इसमें जब भी अगर एक एनिमल को आप टेन पीसेस में डिवाइड कर रहे हैं तो वो टेन पीसेस ही क्या कर रहे हैं कि आगे हर पीस रीजनरेट करके कंप्लीट एनिमल जो है वो बना देगा। तो इस तरह से फ्रेगमेंट्स बने, फ्रेगमेंट्स हर फ्रेगमेंट एक नया एनिमल बना रहा है। तो एक ये भी रिप्रोडक्शन की एक टाइप है कि एक एनिमल बहुत सारे नए एनिमल्स जो है उसमें ग्रो कर रहा है या बना रहा है उसके अंदर। तो लेकिन Fragmentation के अंदर ये जो मेथड है इसके अंदर सिर्फ वही एनिमल सक्सेसफुल हैं या वही मेथड इसको, इसको एनिमल्स उस मेथड को यूज़ करेंगे जिनके अंदर रीजनरेशन की पावर है, which have ability to regenerate. अब इसमें से अगर हम देखें तो जो लोअर एनिमल्स हैं उनके अंदर Fragmentation बहुत कॉमन है, जैसे नाइडेरियंस हैं। नाइडेरियन के अंदर अब इसके जो है हमारे पास कॉमन है, जैसे आप हमारे पास हाइड्रा है, अगर हाइड्रा एक हाइड्रा दो हाइड्रा में ब्रेकडाउन हो जाए तो दोनों हाइड्रा क्या कर, दोनों पीसेस क्या करेंगे कि जो उसका हाइंड पोर्शन है वो एंटीरियर एंड बना देगा, जो एंटीरियर पोर्शन है वो हाइंड पोर्शन बना देगा। इस तरह से एक से दो जो है वो हाइड्रा बन जाएंगे। इसी तरह से अगर हमारे पास कोई प्लेटी हेलमिन्थीस में जैसे प्लेनेरियन है, अगर प्लेनेरिया को हम एक्सीडेंटली ये टू थ्री पीसेस में कट जाए तो हर प्लेनेरिया का जो हेड वाला पोर्शन है वो रीजनरेट करके पूरा ही प्लेनेरिया बना देगा, दरमियान वाला जो पीस है वो पूरा प्लेनेरिया बना देगा, वो आगे हेड भी बना देगा, टेल भी बना देगा। इस तरह से जो एंड वाला पीस है वो आगे तमाम पोर्शन जो है वो बना देता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो प्लेनेरियंस के जितने पीसेस हम करेंगे उतने ही प्लेनेरिया जो है वो बन जाते हैं। आमतौर पर ये ट्रांसवर्स में जो है वो होने चाहिए पीसेस, तब जाकर वो रीजनरेट करता है ये। अच्छा, इसके अलावा जो अकाइनोडर्म्स हैं, अकाइनोडर्म्स के अंदर रिप्रोडक्शन की पावर जो है वो बहुत ज़्यादा फेमस है कि जैसे स्टारफिश के लिए हम आपने पढ़ा भी हुआ है कि स्टारफिश का अगर हम इसकी ब्रेकडाउन हो जाए तो जो ब्रोकन पीस है वो आमतौर पर अगर उसके पास थोड़ा सा भी पोर्शन है मेन डिस्क का तो एक नई स्टारफिश बना देता है। इसका सी क्यूकम्बर है, सी क्यूकम्बर में इसके लिए तो सिंपल है कि आप जितने उसके पीसेस करेंगे उतने ही सी क्यूकम्बर जो है वो बन जाएंगे। तो सिंपली Fragmentation में जितने फ्रेगमेंट्स होंगे उतने ही हमारे पास क्या होंगे कि नए एनिमल्स जो है वो डेवलप होते चले जाएंगे। यह डायग्राम में आप देख सकते हैं कि ये हमारे पास पहले हाइड्रा की है। अडल्ट हाइड्रा जो है वो एम्पुटेशन, एम्पुटेशन का मतलब होता है कि किसी ने कट जाना जो है वो। अच्छा, Fragmentation के लिए हमने ये याद रखना है कि Fragmentation एक्सीडेंटली होती है। अगर एक्सीडेंटली कोई एनिमल ब्रेकअप होता है तो वो फिर क्या करता है कि आगे अपने जो मिसिंग पार्ट है वो रीजनरेट करके पूरा एनिमल बना देता है। जैसे हाइड्रा दो पीसेस में डिवाइड हो गया एक्सीडेंटली, तो ये दोनों पीसेस आगे फिर क्या करेंगे, दो स्मॉल हाइड्रा बनाएंगे। ये पोस्टीरियर पोर्शन एंड एंटीरियर बना देगा, एंटीरियर पोस्टीरियर पोर्शन बनाएगा। तो इस तरह से दोनों पोर्शन से आगे क्या करेंगे, दो हाइड्रा जो है वो बन जाएंगे दोनों पीसेस से। फिर ये हाइड्रा आगे क्या करेंगे, ग्रो करके कंप्लीट जो है वो एनिमल्स बना देंगे। Similarly this is planarian. Planaria में आप देख रहे हैं कि इसको टू पीसेस में ये डिवाइड हुआ है, एक्सीडेंटली डिवाइड हुआ है। तो एंटीरियर एंड ने पोस्टीरियर एंड बना दिया है और पोस्टीरियर एंड ने एंटीरियर एंड को बना दिया है। Same is the case with sea anemone. Sea anemone आमतौर पर सेसाइल है, वो स्लो मूवर है। तो आमतौर पर जब सी एनिमोन मूव करता है तो उसके डिफरेंट पीसेस उसकी बॉडी से अलग होते हैं और जितने पीसेस उसकी बॉडी से अलग होते हैं वो उतने ही नए सी एनिमोन बना देते हैं। ठीक है, मतलब जब सी एनिमोन मूव कर रहा होगा तो उसकी मूवमेंट के साथ साथ क्या होगा कि जो फ्रेगमेंट्स अलग होंगे वो नए सी एनिमोन बनाते चले जाएंगे।